जय हिंद साथियों, एक बार फिर स्वागत है आप लोगों का कॉम्पिटिटिव जंक्शन में। अनुपात और समानुपात, रेशियो और प्रोपोर्शन की जो हमारी सीरीज चल रही है, आज का उसका टॉपिक है आय और व्यय पर आधारित प्रश्न। आय और व्यय पर आधारित प्रश्न, इनकम और एक्सपेंडिचर पर आधारित प्रश्न, ये वाला हम लोगों को करना है। बहुत सारे क्वेश्चन करेंगे, कम से कम आठ दस क्वेश्चन हम लोग करने वाले हैं। साथ ही इंग्लिश वाले बने रहना, क्योंकि मैं ये क्वेश्चन इंग्लिश में बोलूंगा, इसलिए लोड मत लेना इंग्लिश का भी, ठीक है। और हो सके तो जितना ज़्यादा हो सके उसको शेयर करो वीडियो को। तो आय और व्यय पर आधारित प्रश्न करने से पहले हम लोग इस बात को समझ लेते हैं कि बेसिक फंडा क्या होता है, इनकम और एक्सपेंडिचर का फंडा क्या होता है। तो देखो, अगर मैं बोलूँ आय और ये मैंने बोला व्यय इज इक्वल्स टू मैं यदि बोलूँ बचत, या मैं अभी इसको हटाता हूँ, मान लो कोई व्यक्ति है पाँच सौ रुपये कमा रहा है और वो खर्चा कितने कर रहा है, दो सौ रुपये, तो बचत कितनी हो गई दोस्तों, तीन सौ रुपये हो गई, क्योंकि पाँच सौ में से दो सौ खर्चा कर दिया तो बचा कितना, मतलब माइनस बराबर माइनस बराबर, ये फंडा समझ आया। यदि मान लो उसकी आय कितनी हो, पाँच सौ रुपये हो, और वो बचत कितनी कर रहा हो, तीन सौ रुपये कर रहा हो, तो उसके पास में खर्चा कितना हो गया भाई, पाँच सौ रुपये थे, तीन सौ उसने बचत करी तो खर्चा कितना हो गया उसका, दो सौ रुपये। इसका मतलब क्या हुआ, आय माइनस का बचत इज इक्वल्स टू क्या हो जाएगा, व्यय हो जाएगा। तो इस तरीके से एक ये फॉर्मूला, इस तरीके से एक ये फॉर्मूला। फॉर्मूला क्या होता है, ये तो बेसिक चीजें मैं बेसिक बता रहा हूं आप लोगों को, धैर्य बना के रखना, ये चीजें मैं बिल्कुल आसान तरीके से बताऊंगा, शॉर्टकट भी बताऊंगा और लॉन्ग मेथड भी बताऊंगा, बेसिक बताऊंगा। एकदम लॉन्ग मेथड का क्या करोगे आप, लेकिन बेसिक समझना जरूरी है। तो दोस्तों समझना, इनकम माइनस का क्या हो जाएगा, एक्सपेंडिचर इज इक्वल्स टू क्या हो जाएगा, सेविंग हो जाएगा, या फिर income minus saving is equal to क्या हो गया, एक्सपेंडिचर हो गया। तो ये इंग्लिश में भी ध्यान रखो, इस तरीके से हमको ध्यान रखना, बिल्कुल बेसिक फंडा है। अब पहला क्वेश्चन मैं आपको एकदम आसान तरीके से, बेसिक तरीके से बताऊंगा और उसी से आपका जो चुटकियों में हल करने वाला आता है, चुटकी भर सिंदूर चुटकी भर नमक, वो दोनों बताऊंगा, दोनों तरीके बिल्कुल शानदार तरीके से, और इतना आसान है, वो बेसिक से ही निकला हुआ ट्रिक समझना। ए एवं बी की आय का अनुपात कितना दे रखा है, थ्री रेशो फाइव दे रखा है। ए और बी की इनकम का रेशो है थ्री रेशो फाइव तथा उनके खर्चों का अनुपात एक्सपेंडिचर कितना है, वन रेशो फाइव, उनके खर्चों का अनुपात है एक अनुपात पांच। यदि प्रत्येक सौ रुपए बचाता है, मतलब ए भी क्या करता है, सेविंग करता है सौ रुपए की, और बी भी क्या करता है, सौ रुपए की बचत करता है, सेविंग करता है, तो इनकी इनकम बताइए, आय बताइए। बिल्कुल एकदम स्लो मोशन में बताऊंगा और बहुत आसान तरीके से देखना। तो ये रहा आपका क्या ए और ये रहा आपका क्या बी, और इनका रेशो कितना दे रखा है, थ्री रेशो फाइव। तो ये तो हमारी क्या हो गई, इनकम हो गई, और ये क्या हो गया हमारे लिए वन रेशो फाइव, ये क्या हो गया एक्सपेंडिचर हो गया, मतलब ये आपके लिए क्या हो गया आपका आ, क्या बोलते हैं आय हो गई, और ये क्या हो गया आपका खर्च हो गया, ठीक है। तो तीन अनुपात पांच हो गया और खर्चा कितना हो गया एक अनुपात, यदि प्रत्येक सौ रुपये बचाता है। पहले बेसिक समझो, पहले बेसिक को समझते हैं। देखो अगर इनकी ए की आय कितनी है तो इसको मान लेते हैं तीन एक्स और इसको मान लेते हैं कितना पांच एक्स मान लिया। तो मैंने आप लोगों को क्या बताया था कि आय माइनस बचत इज इक्वल टू क्या हो जाएगा आपका खर्च हो जाएगा। तो यदि मान लो इसने कमाए तीन, सॉरी इसके बाद हाँ तीन एक्स रुपए है और इसने कितने बचाए थे सौ रुपए, प्रत्येक सौ रुपए बचाता है तो माइनस करा हमने सौ, और ये लिखा हमने फाइव एक्स माइनस इसने कितने बचाए सौ, तो इन दोनों का रेशियो कितना हो गया, किसका, खर्चे का, एक्सपेंडिचर का रेशियो कितना हो गया वन रेशियो फाइव, क्योंकि थ्री एक्स माइनस सौ इज इक्वल टू खर्च और फाइव एक्स माइनस सौ इज इक्वल टू खर्च। ये बेसिक फंडा, एकदम बेसिक समझो पहले, इसी से ट्रिक बनेगी, इसी से ट्रिक बनेगी, और ये चीज आप लोगों को समझना बहुत जरूरी है, और इसका स्क्रीनशॉट भी लेना साथ साथ में, समझ रहा, नहीं तो फिर दिक्कत होगी। देखो पांच दिया कितना हो गया, पंद्रह एक्स माइनस का मल्टीप्लाई किया पांच का सौ में तो पांच सौ is equal to five x minus का सौ का मल्टीप्लाई किया तो कितना हो गया सौ। ये पांच एक्स इधर उठ के आएगा तो कितना हो जाएगा, पंद्रह एक्स माइनस का पांच एक्स is equal to पांच सौ माइनस का हंड्रेड, ये उठ के इधर गया। तो थोड़ा धैर्य बना के रखना, बिल्कुल बेसिक बच्चों को समझाना पड़ेगा। पंद्रह में से पांच गए तो कितना बचा, दस एक्स इज इक्वल टू कितना हुआ चार सौ, तो एक्स बराबर कितना हो गया चालीस, क्योंकि एक जीरो से एक जीरो कट गया, तो एक्स इज इक्वल टू कितना आ गया चालीस आ गया। उसने पूछा क्या इनकी आय कितनी है, तो एक की आय थी तीन और एक की आय थी पांच, हमने क्या माना तीन एक्स और पांच एक्स माना, तो एक्स की वैल्यू चालीस आई, तो तीन इंटू चालीस कितना और पांच इंटू चालीस कितना, तो चार तिया बारह कितना हो गया एक सौ बीस, और पांच के कितना हो गया एक सौ बीस। स्क्रीनशॉट ले लो, अब तरीका ट्रिक बताता हूं, इसी से बनी हुई है, स्क्रीनशॉट ले लिया, ठीक है। अब समझो इसकी हो गई एक सौ बीस और सॉरी हाँ ये पांच चौके कितना हो गया बीस, दो सौ होगा ना यार, ठीक है, ये दो सौ हो गया। अब समझना बात को, अब फंडा समझना साथ में। भैया इसकी इनकम थ्री रेशो फाइव है और इसका एक्सपेंडिचर खर्च कितना वन रेशो फाइव है, और प्रत्येक व्यक्ति कितने बचा रहा है सौ रुपए, ये भी सौ बचा रहा है, ये भी सौ बचा रहा है, ये उसकी हो गई सेविंग। अब बात को समझना, इन दोनों का क्रॉस मल्टीप्लाई, इन दोनों का क्रॉस मल्टीप्लाई, वो वाली मेथड कॉपी में उतारना और इसको साथ में रखना, इसी से बना हुआ है पूरा, ये साथ में देखना मैंने जैसे किया हुआ बेसिक से वैसे ही। फिर इन दोनों का मल्टीप्लाई और इन दोनों का मल्टीप्लाई क्रॉस मल्टीप्लीकेशन। भैया पांच दिया कितना हो गया, मैं इधर साइड में करता हूं रफ, पांच दिया कितना हो गया पंद्रह और पांच एकम पांच, माइनस करा पांच तो कितना बचा दस बचा, तो ये हमने लिखा दस। पांच दिया पंद्रह, पांच एकम पांच और दस में से पांच गया तो कितना बचा, अरे भैया पंद्रह में से पांच गया तो कितना बचा दस बचा। अब इसका मल्टीप्लाई सौ एकम सौ और सौ में पांच का मल्टीप्लाई किया तो कितना आया पांच सौ, पांच सौ में से चार सौ घटाना है तो कितना बचेगा, सॉरी पांच सौ में से सौ घटाना है तो कितना बचेगा चार सौ, मतलब दस यूनिट की वैल्यू कितनी आ गई चार सौ आ गई। तो एक जीरो से एक जीरो काटा तो एक यूनिट की वैल्यू कितनी आ गई चालीस आ गई। अब एक यूनिट की वैल्यू चालीस है तो हमको इन दोनों की इनकम निकालना, तो एक यूनिट की वैल्यू चालीस है, इसकी इनकम कितनी है तीन, तो तीन यूनिट की वैल्यू कितनी होगी तीन इंटू चालीस, और पांच यूनिट की वैल्यू कितनी होगी पांच इंटू चालीस, तो चार तिया बारह, एक सौ बीस और पांचों के बीस। बिल्कुल बेसिक से समझ में आया, इसका स्क्रीनशॉट ले लो। दूसरा क्वेश्चन वापस आसान तरीके से बताता हूं, इसलिए मैंने दो तीन क्वेश्चन लिए हैं ताकि आपको समझ में आए, ठीक है दोस्तों, समझना बात को। अब मैं बताता हूं आगे वापस दूसरा क्वेश्चन बताता हूं, इस मेथड से दूसरा क्वेश्चन बताता हूं। दो व्यक्तियों की आय का अनुपात है पांच अनुपात तीन, उनकी इनकम का रेशियो दे रखा है कितना, मान लो ए और बी ही है दो व्यक्ति, फाइव रेशियो थ्री है इनकी इनकम का रेशियो।
जबकि उनके व्यय का अनुपात एक्सपेंडिचर मतलब अपना उसका खर्चा कितना है, एक्सपेंडिचर खर्चा कितना है उनका नाइन रेशो फाइव। वे क्रमशः तेरह सौ और नौ सौ रुपए बचाते हैं। पिछली बार क्या था, सेम बचा रहे थे सौ सौ रुपए, लेकिन इस बार क्या हुआ, एक ने तेरह सौ बचाए और एक ने नौ सौ बचाए, मतलब रेगुलरली इसने तेरह सौ रुपए बचाए और इसने कितने बचाए, नौ सौ रुपए। तो ये हो गई इनकी सेविंग। पांच में पांच का मल्टीप्लाई पच्चीस, नौ में सात का मल्टीप्लाई सत्ताईस, पच्चम पच्चीस, नौ तिया सत्ताईस, तो सत्ताईस में से पच्चीस गए तो कितने बचे, दो बचे। ये लाइन खींच दी आपने। फिर ना नौ में नौ सौ का मल्टीप्लाई और तेरह में पांच का मल्टीप्लाई तेरह सौ में, तो नवे नवे कितना हो गया इक्यासी, नाइन नाइन जा एटी वन, तो कितना आ गया, और तेरह पंजे कितना हो गया पैंसठ, छह हजार पांच सौ। तो इक्यासी में से छह हजार पांच सौ गए तो कितने बचे जीरो जीरो, ग्यारह में से पांच गए तो कितने बचे छह, सात में से छह गए तो एक बचे सोलह सौ। मतलब क्या हुआ दोस्तों, जैसे हमने पांच का मल्टीप्लाई पांच में किया तो पच्चीस पच्चीस, नौ का मल्टीप्लाई तीन में किया तो सत्ताईस, और सत्ताईस में से पच्चीस गए तो कितने बचे, दो बचे। देखो बेसिक प्रैक्टिस जरूर करोगे ना तो जल्दी जल्दी क्वेश्चन बनेंगे, मैं आप लोगों को बता रहा हूं इसलिए थोड़ा टाइम लग रहा है, लेकिन आपके क्वेश्चन जल्दी बनेंगे और मन में ही माइनस कर लेना है। तो दो यूनिट की वैल्यू सोलह सौ है, तो दो से काटे, दो से काटेंगे आठ बार, तो दो आठे सोलह, तो एक यूनिट की वैल्यू कितनी हो गई आठ सौ। हमको क्या निकालना है, प्रत्येक की आय पता करिए, तो उनकी इनकम कितनी है पांच और तीन, तो एक यूनिट की वैल्यू आठ सौ है, तो पांच यूनिट की वैल्यू कितनी हो जाएगी पांच इंटू आठ सौ, और तीन यूनिट की वैल्यू कितनी हो जाएगी तीन इंटू आठ सौ, तो ये हो गया आठ सौ, आठ पंजे सॉरी आठ पांच चालीस, मतलब ये दो जीरो चार सौ, आठ तिया चौबीस, और इसकी कितनी हो गई चौबीस सौ। दोस्तों फंडा क्लियर हुआ। आठ पांच कितना हो गया चालीस, कुछ गड़बड़ हो गया क्या कैमरामैन साहब, कुछ गड़बड़ हो गया, पता नहीं क्या गड़बड़ कर रहे हैं। चार सौ है ना, आठ देख लेना यार, गड़बड़ हो गया, मेरे दिमाग में कुछ आ नहीं रहा है, पता नहीं कैमरामैन साहब कुछ बता रहे हैं, शायद आठ पंजे चालीस, चार सौ, हाँ चार हजार आएगा, सॉरी यही चार हजार बता रहे हैं। देखो हो जाता है कभी कभी ऐसी मिस्टेक हो जाती है जल्दबाजी में, इसलिए आप लोग जल्दबाजी मत करना, मेरा काम है जल्दबाजी करने का, मैं ऐसे ही आदमी हूँ, जल्दबाजी में रहता हूँ, ठीक है। तो ये फंडा हुआ क्लियर, अगर नहीं हुआ तो कोई बात नहीं, एक और क्वेश्चन बताऊंगा, चार क्वेश्चन है, थोड़ा थोड़ा अलग है, डिफरेंस है, लेकिन आप लोगों के फंडे क्लियर जरूर होंगे, मैं बताता हूं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, P व Q की आय का अनुपात, तो P ratio Q, इनके इनकम का रेशियो कितना दे रखा फाइव रेशियो सेवन, ये लिखी हमने इनकम, और इनके खर्च का अनुपात एक्सपेंडिचर का रेशियो कितना दे रखा है नाइन रेशियो इलेवन, ये लिखा मैंने क्या खर्च एक्सपेंडिचर। अब इसने क्या बोला, यदि P बारह सौ रुपए, तो P बारह सौ रुपए और Q दो हजार बचाता तो दोनों की आय बताइए। P ने कितने बचाए बारह सौ और Q ने कितने बचाए दो हजार, ये लो दो हजार, ये हो गई सेविंग। आसान तरीके से, बिल्कुल आसान है। देखो ग्यारह में पांच का मल्टीप्लाई किया तो कितना आया ग्यारह पंजे पचपन, नौ में सात का मल्टीप्लाई किया तो कितना आया तिरसठ, तो सिक्सटी थ्री, नौ सती तिरसठ और ग्यारह पंजे पचपन, बड़े में से छोटा नंबर माइनस करेंगे, तेरह में से पांच जाएगा तो कितना बचेगा आठ और पांच तेरह, आठ बचा, और क्या बोले छह में पांच आठ ही बचा, तो ये लिखा हमने आठ, और आठ यूनिट की वैल्यू अपने को भी निकालना है, तो नौ में दो का मल्टीप्लाई किया तो कितना हुआ नौ दूना अट्ठारह, तो ये हो गया हमारे पास में कितना अठारह हजार।
ग्यारह में बारह का मल्टीप्लाई कर दे, बारह इंटू ग्यारह, ग्यारह दूना बाईस के दो हासिल आए दो, ग्यारह कम ग्यारह दो, एक सौ बत्तीस, वन थ्री टू, और पीछे कितने जीरो, दो जीरो, माइनस कर लो, अट्ठारह हजार में से तेरह हजार दो सौ माइनस करो, जीरो जीरो, दस में से दो गए तो आठ, सात में से तीन गए तो चार, मतलब क्या हुआ चार हजार आठ सौ आया हमारे पास में, तो ये लिखा मैंने चार हजार आठ सौ, तो आठ यूनिट की वैल्यू कितनी हो गई चार हजार आठ सौ, तो आठ से काटा तो कितना आया आठ छंग अड़तालीस, तो एक यूनिट की वैल्यू कितनी आ गई छह सौ आ गई। अरे हाँ ना बोल दो यार दोस्तों, कमेंट करके जरूर बताओ। तो एक यूनिट की वैल्यू 600 है तो पांच यूनिट की वैल्यू कितनी होगी, पांच इंटू छह सौ, छह पांच कितना हो गया तीन हजार, और सात यूनिट की वैल्यू निकालना है तो कितना हो गया सात छंग बयालीस, चार हजार दो सौ और ये तीन हजार। अरे बोलो दोस्तों आती क्या बात समझ में, फंडा क्लियर हुआ क्या? ओके फंडा क्लियर है, हटाते हैं, कोई बात नहीं। एक क्वेश्चन और देखो, बहुत आसान तरीके से, इतना आसान तरीका आपको। और एक बात और है, ये एज रिलेशनशिप में भी काम आएगा, मजा आएगा आपको, बहुत मजा आएगा। ए एवं बी की अनुपात है दो अनुपात एक, ठीक है, ए और बी के अनुपात में कमाते हैं, मतलब इनकी इनकम का रेशियो दे रखा है टू रेशो वन, और वे फाइव रेशो थ्री में खर्च करते हैं। तो भैया ये रहा ए और ये रहा बी, इनकी इनकम का रेशो कितना दे रखा है टू रेशो वन, तो ये रही इनकी इनकम और ये रहा इनका एक्सपेंडिचर मतलब खर्च। देखो हिंदी वाले भी शॉर्टकट में लिखना एक्सपेंडिचर और ये, तो ये कितना हो जाएगा खर्च इसका फाइव रेशो थ्री, चार रेशो वन में बचत करते हैं, फोर रेशो वन में बचत करते हैं यदि पी और क्यू की कुल बचत पांच हजार रुपए हो। अब ये सर पी और क्यू आ गया क्या, ए और बी लिखो यार दोस्तों, ए और बी, ए और बी की कुल बचत कितनी है पांच हजार। तो अभी यहां पर लिखता हूं मैं क्या बचत किसकी, ए और बी की बचत कितनी है चार रेशो एक, और इनकी टोटल सेविंग कितनी है पांच हजार, कुल बचत पांच हजार रुपए हो तो प्रत्येक की मासिक आय बताइए, मंथली इनकम बतानी है। तो भैया दोनों का टोटल कितना हुआ चार और एक पांच, और पांच यूनिट की वैल्यू उसने कितनी दे रखी है पांच हजार, क्योंकि उसने दोनों की बचत दे रखी है, दोनों की सेविंग दे रखी है, तो दोनों को जोड़ेंगे तो चार और एक पांच, और पांच यूनिट की वैल्यू कितनी पांच हजार, तो पांच से काटा तो पांच एकम पांच, मतलब एक यूनिट की वैल्यू कितनी आ गई एक हजार। अब एक यूनिट की वैल्यू एक हजार है तो चार यूनिट की वैल्यू कितनी होगी चार हजार, मल्टीप्लाई करेंगे और एक यूनिट की वैल्यू तो एक हजार, मतलब ए जो है चार हजार बचाता है और बी जो है कितने बचाता है एक हजार रुपए बचाता है। अब क्या हुआ अपने पास में ये सेविंग आ गई, ये लिखा हमने कितना चार हजार और ये लिखा कितना हमने एक हजार। तीन में दो का मल्टीप्लाई छह, पांच में एक का मल्टीप्लाई पांच, तीन दूना छह, पांच एकम पांच, छह में से पांच गया कितना बचा एक बचा। एक हजार का पांच में मल्टीप्लाई पांच हजार, चार हजार का तीन में मल्टीप्लाई चार तिया बारह हजार, वो बारह हजार में से पांच हजार गए तो कितने बचे सात हजार, तो ये बचाया हमने सात हजार। तो एक यूनिट की वैल्यू कितनी हो गई सात हजार। हमको निकालना किसका है, इसका निकालना है। दो यूनिट की वैल्यू कितनी हो जाएगी सात दूना चौदह हजार, और एक यूनिट की वैल्यू तो सात हजार दे के ही रखी है, तो चौदह हजार और सात हजार प्रत्येक की मासिक आय कितनी हो गई दोस्तों चौदह हजार और सात हजार। तो अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तो दोस्तों ऐसा है कि क्या हम लोगों ने अभी जो टाइप करा उसी से रिलेटेड क्वेश्चन है, लेकिन बच्चे इसमें कंफ्यूज होते हैं, पास और फेल अगर आ जाए लिखा हुआ तो इस चीज को समझना। दो क्वेश्चन मैंने आप लोगों को अलग इस तरीके से, मतलब इसी तरीके के क्वेश्चन है, इसी टाइप पर बेस्ड होंगे, लेकिन आप कंफ्यूज हो जाओगे, इसलिए मैंने आप लोगों को यहां पर यह क्वेश्चन करवाने का सोचा है। देखो पहले क्वेश्चन पढ़ते हैं। किसी परीक्षा में पास होने वालों की संख्या का फेल होने वालों की संख्या से अनुपात पच्चीस अनुपात चार है। मतलब मैंने ये लिखा पास होने वाले और ये लिखा मैंने क्या फेल होने वाले। ये क्या दे रखा पच्चीस रेशो ट्वेंटी फोर दे रखा है, मतलब पास और फेल का रेशो दे रखा पच्चीस रेशो चौबीस। यदि पांच और ने परीक्षा दी होती, पांच और ने परीक्षा दी होती, दोस्तों बात को समझना है, सर्कल इसलिए लगाना ताकि आपको दिखे। यदि पांच और ने एग्जाम दी होती तो अपन यदि माने, जैसे मैंने आप लोगों को बताया क्या इनकम माइनस क्या होगा expenditure is equal to saving, तो इनकम इज इक्वल टू क्या होगा एक्सपेंडिचर प्लस सेविंग भी हो सकता है। तो इसी तरीके से यदि मैं लिखूं एग्जाम जितने भी लोगों ने दिए वो, तो पास प्लस फेल सबको मिला के जो दी है वही तो होगा, या अपीयर लिख सकते हो उसको आप। जितने भी परीक्षार्थी है, हिंदी में लिखे तो क्या परीक्षार्थी इज इक्वल टू क्या हो जाएगा पास प्लस फेल, जितने पास वाले जितने फेल वाले सबको मिलाओगे तो परीक्षार्थी बनेगा कि नहीं। तो A is equal to P plus F करा अपन ने, तो पांच और ने परीक्षा दी होती है ना, तो पांच और ने परीक्षा दी होती मतलब इसमें पांच लोग और क्या हो जाते जुड़ जाते। फेल तो दी होती तथा फेल होने वालों की संख्या दो कम होती, फेल होने वाले दो कम होते, ये लो माइनस दो साइन के साथ लिखना है। यदि फेल होने वालों की संख्या दो कम होती तो यह रेशियो क्या हो जाता बाईस रेशियो तैतीस, मतलब ये रेशियो कितना हो जाता बाईस रेशियो थ्री हो जाता। अब मेरे प्यारे दोस्तों, तो उसने पूछा परीक्षा में बैठने वालों की संख्या बताइए। एक बार और क्वेश्चन को समझो, एक परीक्षा में पास और फेल का रेशियो देखा पच्चीस रेशियो चार, यदि पांच और ने परीक्षा दी होती, मतलब ये टोटल होगा, तो पांच लोगों ने और परीक्षा दी होती और फेल होने वाले दो कम होते, तो क्या बोल रहा है इनका रेशियो बाईस रेशियो तीन हो जाता है, ये बाईस रेशियो तीन हो गया। अब मुझे बताओ, मैंने यहाँ इक्वल टू का साइन लिखा, मैं यहां पर क्या लिखूं कि पांच आ जाए, मैं यहां पर सात लिखूंगा तो सात में से पांच जाएगा तो कितना होगा दो आएगा। इसका मतलब क्या हुआ कि पास होने वाले में चेंजेस कितना आया सात का रेशियो, फेल होने वाले में कितना चेंजेस आया माइनस दो का चेंज आया। स्क्रीनशॉट ले लो फटाक से। तो देखो अब ये चेंजेस आया, इसमें अब साइन के साथ ही लिखना, इसको हटाता हूं मैं, ठीक है। तो ये कितना हो गया पच्चीस तिया पिचहत्तर और बाईस चौके अट्ठासी, अट्ठासी में से यदि हम पिचहत्तर माइनस करते हैं, आठ में से पांच गए तो तीन बचा और आठ में से सात गए तो एक, तो तेरह बचा, यही चीज। और यहां से मैंने करा बाईस दूना कितना चौवालीस, वो भी माइनस का फोर्टी फोर, और सात तिया इक्कीस। अब ध्यान रखना मैंने यहां लिखा इक्कीस और यहां पर माइनस लगाना है तो माइनस माइनस क्या हो जाएगा इक्कीस माइनस माइनस प्लस फोर्टी फोर। इसका मतलब ये अपन माइनस करते हैं उसमें से, तो क्या हो जाएगा, ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा। साइन के साथ ध्यान रखना, अगर साइन नहीं लिखोगे तो कंफ्यूजन नहीं होगा, लेकिन साइन लिखोगे तो अच्छा रहेगा। अपने को हमेशा माइनस करना ध्यान रखना। माइनस माइनस क्या हो गया, प्लस हो गया। तो फोर्टी फोर, चार एक पांच और चार दो छह, मतलब तेरह की वैल्यू कितनी आ गई, पैंसठ आ गई। तेरह की वैल्यू कितनी आ गई दोस्तों, पैंसठ आ गई। तो तेरह एकम तेरह और तेरह पंजे पैंसठ, एक यूनिट की वैल्यू कितनी आ गई, पांच आ गई। उसने पूछा क्या है कि परीक्षा में बैठने वालों की संख्या, तो ये तो भैया पास वाले हैं पच्चीस और ये भैया फेल वाले हैं, तो टोटल कितने हो गए ट्वेंटी नाइन, उनतीस है। तो एक यूनिट की वैल्यू पांच है, तो उनतीस की वैल्यू कितनी हो गई, पांच, मल्टीप्लाई कर दो तो नौ पंचे पैंतालीस के पांच, हासिल आए चार, पांच दूना दस और चार चौदह, एक सौ पैंतालीस लोग। या आप एक यूनिट की वैल्यू पांच दे रखी तो पच्चीस की निकाल लो, पच्चीस पंजे कितना हो गया एक सौ पच्चीस और पांच चौके बीस, तो दोनों को जोड़ेंगे तो कितना आएगा एक सौ पैंतालीस। बोलो हुआ फंडा क्लियर, आया क्या समझ में फंडा? ठीक है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, इसी पर इसी पर बेस्ड है, आपको थोड़ा सा और टफ लेवल पर लेकर आते हैं, जब भी मजा आएगा आप लोगों को, है ना। देखो जरा, किसी परीक्षा में पास होने वाले परीक्षार्थियों की संख्या फेल होने वालों की चार गुनी थी। मतलब जो पास होने वाले हैं वो फेल होने वाले के कितना गुना है, चार गुना। तो मान लो फेल होने वाले एक हैं तो पास होने वाले कितने हो जाएंगे, चार हो जाएंगे, क्योंकि इसका गुना कितना हो गया, एक का मल्टीप्लाई में करोगे तो कितना होगा, चार, मतलब ये कितना है, चार गुना है। ठीक है, आगे बात करें, यदि परीक्षार्थियों की संख्या पहले से पैंतीस कम होती, मतलब वही बात है, यहां पर यदि मैं अपीयर लिख दूं, मतलब एग्जाम देने वाले जो लोग हैं, तो A is equal to यदि मैं लिखूं P plus F, जितने भी अपीयर हुए, जितने भी परीक्षार्थी है वो सब पैंतीस कम होते, तो ये लिखा मैंने माइनस का पैंतीस, पैंतीस कम होती तो पास होने वाले और फेल होने वाले का रेशियो कितना हो जाता, two ratio one, two ratio one हो जाता। ठीक है, पैंतीस कम होती तो पास होने वाला तथा फेल होने वाले का रेशियो कितना हो जाता, एक सेकंड दोस्तों, कुछ गड़बड़ तो नहीं हो गया। देखो, किसी परीक्षा में पास होने वाले परीक्षार्थियों की संख्या फेल होने वाले की चार गुनी थी, यदि परीक्षार्थियों की संख्या पहले से पैंतीस कम होती तो ये पैंतीस कम लिख दिया, तो पास होने वाले तथा फेल होने वाले का अनुपात कितना, दो अनुपात है, कुल परीक्षार्थियों की संख्या क्या है। दोस्तों कुछ तो गड़बड़ हुआ है इसमें, एक सेकंड मुझे देखने दो, चेक करने दो, शायद कुछ गड़बड़ हुआ है। पास होने वाला चार गुना, ठीक है, यहां पर क्या हो रहा है, आ, फेल होने वाले, ठीक है, और फेल होने वाले क्या हो जाते हैं, नो बढ़ जाते हैं। एक चीज लिखना भूल गया दोस्तों मैं, शायद यहां पर कुछ गड़बड़ हो गया है। फेल होने वाले क्या हो जाते हैं, नो बढ़ जाते हैं, तो यहां पर प्लस नो लिखा, अब ये कुछ गड़बड़ हुआ इसमें, फेल होने वाले नो हो जाते हैं, तो क्या होता, पास होने वाले कितना, मैं यहां पर क्या लिखूं कि माइनस पैंतीस आ जाए। यहां पर अगर मैं यहां पर लिखता हूं माइनस का फोर्टी फोर, वो कुछ गड़बड़ हो गया है वहां पर, तो माइनस फोर्टी फोर में से यदि नौ माइनस करूं तो चौदह में से नौ गया तो कितना बचा पांच, और यहां बचेगा तीन माइनस माइनस का थर्टी फाइव। अगर आपको नहीं आ रहा है कि क्या लिखना है यहाँ पर, तो इन दोनों को जोड़ के देख लो, इन दोनों को जोड़ के जो देखेंगे वो यहाँ पर आ जाएगा माइनस साइन के साथ। माइनस फोर्टी फोर में से नौ गया तो कितना बचा पैंतीस, ठीक है। तो ये क्या हो जाता, नौ अगर फेल होते, सॉरी नौ अगर और जुड़ जाते फेल होने वाले, ये उसमें जोड़ना था अपने को, गड़बड़ हो गया। तो पास होने वालों पे कितना माइनस फोर्टी फोर का इफेक्ट पड़ा और फेल होने वालों पे कितना पड़ा, नो का इफेक्ट पड़ा। तो देखना जरा, इसको हटाते हैं, ये लिखा मैंने क्या, माइनस फोर्टी फोर और ये लिखा मैंने नो।
तो चार एकम चार और दो एकम दो, तो चार में से दो गया तो कितना बचा, दो बचा। ये लिखा नौ दूना कितना अठारह, चुम्बालीस एकम चुम्बालीस, तो ये लिखा अठारह और माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, अभी देखा था आठ चार बारह के दो हसीला एक चार एक पांच और एक छह, तो ये लिखा कितना बासठ। तो दो यूनिट की वैल्यू सिक्सटी टू है। अगर ये नहीं समझ में आया क्या, नौ दूना अट्ठारह लिखा माइनस चुम्बालीस एकम चुम्बालीस, तो माइनस का चुम्बालीस माइनस माइनस प्लस, ठीक है। तो ये हटा देता हूं। दो यूनिट की वैल्यू कितनी हो गई बासठ, तो एक की वैल्यू कितनी हो गई छब्बीस हो गई, तो एक यूनिट की वैल्यू हो गई दोस्तों छब्बीस। अपने को पूछा क्या कुल परीक्षार्थियों की संख्या क्या है, कुल परीक्षार्थियों की संख्या क्या है, आ, रुको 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 रुको, दो तिया छह और दो एकम दो इकतीस आएगा, दो तिया छह और दो एकम दो इकतीस आएगा। थोड़ी गड़बड़ हो गया दोस्तों, ये क्वेश्चन बहुत गड़बड़ वाला हो गया मामला, लेकिन ठीक है आप समझो बात को। कुल परीक्षार्थियों की संख्या कितनी है, तो चार और एक पांच है टोटल, तो पांच इंटू इकतीस, पांच एकम पांच, पांच तिया पंद्रह, एक सौ पचपन होगा टोटल। इकतीस इंटू पांच करेंगे तो पांच एकम पांच, पांच तिया पंद्रह, ठीक है। तो ये फंडा क्लियर हुआ आप लोगों का, बिल्कुल आसान क्वेश्चन था, मैंने आसान तरीके से बताया आप लोगों का। बहुत ज़्यादा गर्मी लग रही है दोस्तों, पसीना भी आ रहा है और जल्दबाजी भी हो रही है। अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। एक परिवार की आय व व्यय का रेशो दे रखा है, मतलब इनकम और एक्सपेंडिचर का रेशो दे रखा है कितना, टेन रेशो सेवन। यदि उस परिवार का व्यय मतलब उसका एक्सपेंडिचर मतलब उसका खर्च कितना है दस हजार पांच सौ है, तो ये लो मैंने लिखा दस हजार पांच सौ, तो उसकी बचत कितनी है, अब उसका सेविंग बताना है। तो भैया ये तो क्या हो गया इनकम और ये क्या हो गया उसका एक्सपेंडिचर हो गया, तो एक्सपेंडिचर सात दे रखा उसका, तो सात यूनिट की वैल्यू कितनी दे रखी है दस हजार पांच सौ, तो सात एकम सात से काटेंगे, सात एकम सात, कैरी आया कितना थ्री, सात पंजे पैंतीस, मतलब एक यूनिट की वैल्यू कितनी हो गई पंद्रह सौ। तो एक यूनिट की वैल्यू यदि पंद्रह सौ, तो उसने क्या पूछे उसकी बचत कितनी है, तो दस में से सात गया तो कितना बचा तीन, क्योंकि आय में से व्यय को माइनस करेंगे तो क्या हो जाएगा अपना बचत आ जाएगा। तो तीन यूनिट की वैल्यू कितनी हो जाएगी तीन इंटू पंद्रह, ये हो गया कितना पंद्रह तिया पैंतालीस, मतलब चार हजार पांच सौ क्या हो गया उसका बचत हो गया। ये हम लोगों को ध्यान रखना है। अब देखो कहाँ चले गया वो, व्यय कितना हो गया दस हजार पांच सौ हो गया, तो उसकी बचत कितनी हो गई चार हजार पांच सौ। तो देखो इसमें जोड़ूं मैं दस हजार पांच सौ जोड़ता हूं इसमें तो कितना हो जाएगा चार हजार पांच सौ, जीरो जीरो पांच पांच दस के शून्य सिलाई चार एक पांच, ये पंद्रह हजार, मतलब पंद्रह हजार कमाता था वो, और पंद्रह हजार कमाता था और बचा था कितना दस हजार पांच सौ। तो अब चाहो तो रेशो निकालना चाहो तो रेशो निकाल सकते हो, किसका एक्सपेंडिचर और इन दोनों का, बिल्कुल आसान तरीका है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो जरा, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, ए बी सी का मासिक वेतन, मतलब इनकी जो मंथली इनकम है वो कितनी है two ratio three ratio five, A ratio B ratio C, A ratio B ratio C आया, two ratio three ratio five दे रखा। तो सी का मंथली इनकम मासिक वेतन ए के मासिक वेतन से बारह सौ रुपये ज्यादा है। दोस्तों एक फंडा याद रखना, जब कभी भी ज्यादा कम अधिक की बात करें, ऊंचा लंबा नीचा, मतलब आपके बीच में कोई ना कोई डिफरेंस बता रहा है, अंतर बता रहा है, उसके बीच अंतर आ रहा है। ज्यादा कम की बात करें, अधिक की बात करें तो हमेशा ध्यान रखना, आंख मीच के आपको माइनस करना हमेशा, है ना। तो क्या होगा, अधिक की बात कर रहा है, किसका, सी का मासिक वेतन ए के मासिक वेतन से 1200 ज्यादा है, तो सी का ज्यादा है किससे, ए से, तो पांच में से दो गया तो कितना बचा, तीन। पांच में से दो गया तो तीन, क्योंकि दोनों के बीच का डिफरेंस कितना है, तीन है, और दोनों के बीच का अंतर कितना दे रखा है, 1200, तो ये 1200, तीन यूनिट की वैल्यू कितनी हो गई 1200, तो तीन एकम तीन, तीन चौके बारह, एक यूनिट की वैल्यू कितनी आ गई 400। तो बी का वार्षिक वेतन बताइए, ठीक है, वार्षिक वेतन पूछ लिया गया इन्होंने, तो अपन मंथली इनकम निकाल रहे हैं, तो चार तिया कितना हो गया 1200, ये मंथली इनकम आ गई, मतलब 1200 रुपये महीना कमाता हुआ, चार तिया 1200। अगर वार्षिक पूछेगा तो 12 का मल्टीप्लाई कर देंगे, हम मंथली बता रहा है तो। ठीक है दोस्तों, तो ये क्वेश्चन आप लोगों को समझ में आए और ये टाइप अपना कंप्लीट होता है। अब ये टाइप तो कंप्लीट हो गया दोस्तों हम लोगों का। अब आगे हम लोग क्या करेंगे, कॉइन्स पर बेस्ड क्वेश्चन करेंगे, सिक्कों पर आधारित प्रश्न करेंगे, जो हमारे फाइनल क्वेश्चंस होंगे। अगर आप लोग कमेंट करके बताओगे तो मैं इन सब क्वेश्चंस की आपको मिक्स प्रैक्टिस करवा दूंगा, अगर नहीं बताओगे तो फिर हम लोग इसके बाद परसेंटेज पर आएंगे। ठीक है दोस्तों, अगर आप हमारे साथ में नए जुड़े हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही साथ bell icon को दबाइए ताकि आपको सारे के सारे notification टाइम टू टाइम मिलते रहे। जय हिंद साथियों, मिलते हैं एक बार।